अखिलेश ने तो और बेचारे ने साइकिल बांटी, जो लड़की पढ़ रही उनकी सुविधा करी।
जनता इतना सत्तर साल में परेशान नहीं हुई जितना इन सात सालों में परेशान हो।
अखिलेश देंगे भैया, खुल के वोट अखिलेश देंगे और देंगे भी और दिवाएंगे भी।
नमस्कार, मेरा नाम राहुल सिंह है और आप ये News Now India का स्पेशल शो यूपी का यज्ञ देख रहे हैं, जहां बातें होती हैं चुनावी मुद्दों की, नेता नगरी की, साथ में जनता का मूड भी जानने की कोशिश होती है। हमारा ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश का दौरा चल रहा है। इस सिलसिले में इस वक्त हम मौजूद हैं सरफाबाद गांव में। आपका नाम जानना चाहेंगे?
तेजपाल मेरा नाम।
तेजपाल जी। अच्छा, आप बुज़ुर्ग हैं, आपने कई सरकारें देखी होंगी। दो हज़ार आठ के बाद मायावती जी की सरकार थी, फिर सत्ता पलटी 2013 में, फिर अखिलेश जी आए, उसके बाद फिर सत्ता पलटी 2017 में, फिर योगी जी का अभी ये कार्यकाल चल रहा है। तो क्या लगता है कि 2022 में दोबारा से सत्ता पलटेगी या फिर रिपीट हो जाएगी?
भैया उम्मीद तो पलटने की है। हमें तो दो ही सरकार बढ़िया, मायावती और अखिलेश। इनके होते हुए भाई हर चीज़ की नॉर्मल खर्चा और मजदूरी, और क्या चाहिए हमें। सबसे पहला नंबर तो मजदूरी और नॉर्मल खर्चा, जो कि गुजारा कर लेगा गरीब आदमी।
अच्छा, तो 2017 से पहले Akhilesh yadav की सरकार थी, तो उस समय क्या गुजारा हो जाता है?
हाँ जी।
उस समय महंगाई सब सही था?
नहीं, बढ़िया है सब। अखिलेश की सरकार में बहुत बढ़िया हिसाब है।
तो इस इस सरकार के, योगी सरकार के कार्यकाल में क्या दिक्कतें हैं?
ना भैया, सारी दिक्कत है। जब मजदूर को पेट नहीं भर सकता तो दिक्कत ही दिक्कत है। मजदूरी ख़त्म कर दी, हिल्ले ख़त्म कर दिए हैं जी, महंगाई इतनी होगी, एक सब्जी नहीं खा सकता गरीब आदमी।
कानून व्यवस्था को लेकर के क्या कहेंगे? उत्तर प्रदेश का जो कानून व्यवस्था है, क्या वो वाकई में चरमराया हुआ है क्या?
बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। पहले तो जो गुंडे रहते थे, दबंग रहते थे, उनसे लोग परेशान रहते थे, लेकिन bjp की सरकार में जो आधे तो पुलिस वाले ही आतंक मचा हुआ है पुलिस वालों का। अभी पिछले एक डेढ़ साल में ही पुलिस वालों ने हमारे यहाँ पर जो आम इंसान थे बिल्कुल, जिनका क्राइम से कोई वास्ता नहीं था, बेवजह उनके गोली मार दी है।
चैन जी, ये बताइए, योगी के कार्यकाल से खुश हैं या फिर ना खुश?
नहीं भैया, कुछ कुछ नहीं है इसकी उस राज में, इसके राज में कुछ नहीं है।
क्यों ना खुश हैं?
इसने जो बस अपने कागजन में जो है, कागजन में ही मामला बनाया, बाकी इस कोई राज में, इसके राज में कोई खुश नहीं है। हर आदमी जो है, हर आदमी में परेशान है। मजदूर क्या, किसान क्या, कोई परे सब परेशान है इसमें।
क्यों? राम मंदिर तो बन रहा है एकदम बढ़िया भव्य।
राम मंदिर जो है, राम मंदिर बन रहा है, मस्जिद बन रही है। अपनी मस्जिदन में जो है, अपनी मस्जिदन में, अपने मंदिरन में भजन नहीं हो रहे, अपने उनमें नमाज नहीं पढ़ रहे, तो क्या वहाँ राम मंदिर में नम, भजन करने जाएंगे या हम मस्जिद में नमाज पढ़ने जाएंगे?
नहीं, ये तो कहते हैं, गाते हैं कि राम मंदिर भव्य निर्माण हो रहा है राम मंदिर का।
भैया रे वो राम मंदिर जो है, राम मंदिर हमें खाने को थोड़ी देगा, खाने को तो हमें जो है मजदूरी देगी, मजदूरी नहीं है हमारी तो भाई। सात सात हजार मिल गए, साढ़े छः हजार मिल गए, कहाँ है? कुछ नहीं है। खामों खा के यहाँ तो जो है इन्होंने ड्रामा रचा रखा, बाकी कुछ नहीं है। और भैया ने जो बताया कि भाई पुलिस का जो है, पुलिस का इतना गुंडा राज चल रहा, पकड़ के ले गए दस हजार चाहिए, आपस में कोई झगड़ा भी हो जाए चले भी गए तो समझाना कुछ नहीं है, दस हजार दे और अपने घर को चले जाओ, बाकी कुछ नहीं है। अब ये नाज का मामला चल रहा कि भाई नाज फ्री बट रहा, कहाँ नाज फ्री बट रहा? नौ सौ रुपये, हजार रुपये का सिलेंडर हो रहा। अखिले अखिलेश के राज में जो है, अखिलेश के राज में नाज भी मिल रहा है, सिलेंडर ढाई सौ रुपये का बिक रहा, तो आठ सौ रुपया तो हमसे फ्री में लिए जा रहे हैं। अखिलेश के राज में पचास रुपये किलो तेल मिल रहा सरसों का, आज दो सौ रुपये है तो डेढ़ सौ रुपये में तो भैया ना कहाँ जो है अब सिलेंडर बांट दिए, सिलेंडर के बाद सिलेंडर फ्री बांट दिए, कहाँ फ्री बांट दिए? हर महीना जो है, हर महीना सात सात सौ आठ सौ रुपये हर महीना हमसे लिए जा रहे हैं। पहले जो है, पहले बैंक में तो कुछ थोड़े बहुत पैसा आ जावे है, आज वे भी ख़त्म। तो भैया रे हम तो भूखे के जो है, कुछ तो भूखे ही, अब जो है, अब भूखे में जो है, भूखे में मरने और जा रहे हैं भैया रे। सब्जी का जो अब सब्जी का मामला सुन लो, सब्जी दस रुपये का जो है, दस रुपये किलो आलू बिके है, आज चालीस रुपये किलो आलू बिक रहा है। तो कहाँ भैया, कहाँ बेकार कर दिए मामला।
युवा सड़कों पर है, किसान सड़कों पर है और महंगाई चरम पर है। तो भैया अब ये महंगाई और ये जो भी मुद्दे हैं कानून व्यवस्था का, तो इन सब से निजात कौन दिलाएगा, मुझे ये जानना।
Akhilesh yadav, अखिलेश देंगे भैया, खुल के वोट अखिलेश देंगे, और देंगे भी और दिवाएंगे भी। कोशिश करेंगे सबसे, सब भैया के हाथ जोड़ेंगे, पाँव पकड़ेंगे और अखिलेश है जो वोट दिवाएंगे।
मुझे ये बताइए कि उत्तर प्रदेश में मुद्दा क्या ज़्यादा बड़ा है? क्या कानून व्यवस्था ज़्यादा बड़ा मुद्दा है या महिलाओं की सुरक्षा बड़ा मुद्दा है या महंगाई बड़ा मुद्दा है या रोजगार है? क्या लगता है आपके हिसाब से?
महंगाई का मुद्दा ज़्यादा बड़ा जी। महंगाई
क्यों लगता है महंगाई? महंगाई क्यों लगती है?
हर चीज़ महंगाई हो रही जी।
जैसे
तेल पे लो, आटे पे लो, सब्जी पे लो, सब्जी
तो आपके हिसाब से महंगाई से निजात कौन दिलाएगा?
<clears throat> जो ठीक लगेगा नेता उसे वोट देंगे। हाँ, अखिलेश जी वोट देंगे खुलेआम जी।
यहाँ पे तो चुनाव जो होते हैं काम को देख के होता है चुनाव। यहाँ कोई ज़्यादा कोई वो नहीं है।
अच्छा, क्या कामों की बात हो रही है तो योगी जी का काम कैसा लगा?
बस योगी ये तो बस कहने कहने में रह गए, करो कुछ नहीं आज तक।
जो वादे करे सब फेल कर दिए हैं इन्होंने। हर काम देखते, अगर देखते हैं हम तो कहीं कुछ न, काम नज़र नहीं आता। बस कहते हैं कि अच्छा करेंगे अच्छा करेंगे, अच्छा कुछ करा नहीं आज तक। इसमें महंगाई है, किसान रोड पे हैं, तो क्या करा, कुछ नहीं करा।
आपके लिए बड़ा मुद्दा क्या है आपके लिए?
हमारा बड़ा मुद्दा तो बस विकास है। विकास अच्छा हो, रोज़गार हो और शिक्षा हो, ये है हमारा मुद्दा कि अच्छा से अच्छा हमारे कोई ऐसा परिवर्तन होए कि हम अच्छा सा बने, अच्छा कुछ करके दिखाएं हम।
तो आप भी पहलवान नज़र आ रहे हैं, तो मैं आपसे भी खेल को ही लेकर के बातचीत करना चाहूँगा।
ये।
गांव में कौन-कौन सी खेल की सुविधाएं हैं जो मुहैया कराई गई हैं या फिर नहीं है?
नहीं, गांव में जी यहाँ हमारे गांव में चार पांच अखाड़े हैं, स्टेडियम भी बना है।
अखाड़ों में सुविधाएं हैं?
सुविधाएं इतनी नहीं है अभी, जो है सुविधा नहीं दी है। और जो
क्योंकि मैं आपसे सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि bjp कई बार कह चुकी है कि खेलेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया, तो ये दावे कहीं ना कहीं ग्राउंड पर झूठे हैं या फिर सच्चे हैं, मुझे ये जानना
नहीं, ये झूठे हैं जी, सारे वादे सब झूठे हैं। ये कहते हैं सब, ये सब बात जो है मतलब झूठ है और धरातल पे ऐसा कुछ भी नहीं है।
हमारा सीधा सिद्धांत है, जो युवा और किसान की बात करेगा हमारा समर्थन उसी को होगा। जो यहाँ के बेसिक मुद्दों पे बात करेगा, जो नोएडा के किसानों की बात करेगा, जो नोएडा के किसानों की समस्याओं का समाधान करेगा, नोएडा के किसान उसके साथ हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो या बसपा हो या congress हो। लेकिन यहाँ के किसान bjp के साथ अब बिल्कुल भी नहीं है। किसान bjp से काफ़ी परेशान है।
ठीक है, तो जैसा कि जाना, नाराज़गी काफ़ी है किसानों में, युवाओं में और सभी में। महंगाई का मुद्दा हो चाहे वो सुरक्षा व्यवस्था को लेकर कोई हो, लोग नहीं चाहते कि भारतीय जनता की पार्टी दोबारा से उत्तर प्रदेश में राज करे। अब ये तो देखने वाली बात होगी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार दोबारा से बनेगी। आप देख रहे थे News Now India, मेरा नाम है राहुल सिंह।